दोस्तों तो स्वागत है आपका आज के वीडियो में। आज हम आप लोग को तैयारी कराने जा रहे हैं political science का मॉडल सेट, ठीक है। political science का मॉडल सेट, जैसा कि आप लोग को पता है कि बिहार सेकेंडरी एग्जामिनेशन बोर्ड, ठीक ना, ओनली फॉर एनुअल एग्जाम 2022। जी हाँ बच्चों, जैसे कि आप लोग को पता है कि आप लोग का सेंटअप का एग्जाम जो कि फाइनल हो चुका है और छठ दिवाली सब कुछ बीत चुका है और हमको यहाँ पे अब हम लोग को क्या करना है, अब हमको सिर्फ एनुअल एग्जाम की तैयारी करना है। एनुअल एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए जो कि हमारे तैयारी करना है। तो इसमें हम आप लोग को बिहार बोर्ड एग्जामिनेशन 2022 के पेपर एग्जाम political science की तैयारी के लिए हम आप लोग को लेके आए हैं। तो आप लोग को बस मोटिवेट होते चलना है यहाँ से, तैयारी अब फाइनल की बारी, अब फाइनल जीतने की। जैसे कि आप लोग को पता है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया ने जीत गया, तो वैसे ही आप लोग को मेहनत करके जो कि ये फाइनल आप लोग को जीत जाना है, ठीक है। मात्र 300 का नंबर चाहिए, ठीक ना, फर्स्ट आने के लिए। 300 प्लस के लिए आप लोग को बहुत कड़ी मेहनत करना पड़ेगा। साढ़े तीन सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ से ऊपर नंबर आने के लिए आप लोग को हर प्रत्येक सब्जेक्ट में, प्रत्येक सब्जेक्ट में आप लोग को कड़ी मेहनत करना पड़ेगा। सबसे ज़्यादा ऑब्जेक्टिव और उसके बाद से सब्जेक्टिव पे ध्यान दे, देना पड़ेगा, ठीक ना। लिखावट शैली, लेखन शैली भी आप लोग का अच्छी होना चाहिए। तो देखिए आज हम आप लोग को political science कराने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, ठीक है। पहला क्वेश्चन है बाबू, सारे जिनको क्वेश्चन का आंसर पता है वो लोग कमेंट सेक्शन में जवाब जरूर देंगे। पहले क्वेश्चन है कि 18वां सार्क सम्मेलन कहाँ हुआ था, ठीक है। 18वां सार्क सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये आपका हुआ था बाबू काठमांडू में। कहाँ पे? काठमांडू में हुआ था। 18वां सार्क सम्मेलन कहाँ हुआ था? काठमांडू में हुआ था। चलिए बहुत अच्छा, आप लोग दो, दूसरा नंबर क्वेश्चन देते हैं कि देश विभाजन के बाद किस रियासत का निजाम अपनी रियासत को आज़ाद रियासत का दर्जा देना चाहता था? मतलब कि जब आपका जब देश विभाजन हुआ था तो उस समय कौन सा रियासत था जब सारे रियासत को मिला के अखंड भारत का निर्माण किया जा रहा था, तो किस रियासत का जो निजाम था जो अपनी रियासत को आज़ाद रियासत बनाने का बात कर रहा था, तो वो था हैदराबाद का। कौन सा? हैदराबाद का। टू का क्या हो जाएगा? टू का सी विल बी आंसर, ठीक ना। क्या हो जाएगा? टू का सी विल बी आंसर। तो अब हम तीसरा नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। तीन, तीसरा नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि ये क्या बोलता है। तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि भारत में सुदूर पूर्व क्षेत्रों में के पुनर्गठन किस संशोधन अधिनियम के द्वारा किया गया, ठीक ना। भारत के जो सुदूर पूर्व क्षेत्रों के जो, जो पुनर्गठन किया गया था वो किस संशोधन अधिनियम के तहत किया गया था, ठीक है। तो ये बाबू हम लोग आप लोग को बता दें कि ये सत्ताईसवां संशोधन अधिनियम के तहत उन्नीस सौ बहत्तर के तहत किया गया था, ठीक है। सत्ताईसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत जो है कि सुदूर पूर्व क्षेत्रों के पुनर्गठन का संशोधन किया गया था। जैसा कि आप लोगों को पता है बाबू, अभी आप लोगों ने सेंटअप का एग्जाम देखा है तो आप लोगों को पता है कि कितना कठिन कठिन सवाल जो है कि आ, पूछा गया था, जिसमें इलेवेंथ के भी सवाल थे और कुछ ट्वेल्थ के भी सवाल थे। लेकिन सेटअप एग्जाम में जो कि कुछ इलेवेंथ के सवाल रहते हैं, लेकिन फाइनल एग्जाम में भी इलेवेंथ के सवाल रहते हैं। हम आप लोग को बता देते हैं, जैसे कि आप लोगों को कह देगा कि इमरजेंसी किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है, तो ये तो हम लोग को ट्वेल्थ में भी पढ़ना है और इलेवेंथ में भी पढ़ना है, लेकिन सबसे ज़्यादा इलेवेंथ में पढ़ना है, लेकिन पूछता है तो इलेवेंथ का भी दो चार क्वेश्चन आप लोग को इसमें <clears throat> मिलते जाएगा। तो बढ़िया से आप लोग तैयारी करते जाइए। जितने भी political science का हमारे पास मॉडल सेट आता है जी, आप जो हमारे द्वारा कराया जाता है, उस पर आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है।
चार नंबर प्रश्न को उत्तर देते हैं। चार नंबर प्रश्न है कि महात्मा गांधी प्राण त्याग के समय निम्न में से किन शब्दों का संबोधन किए थे, ठीक ना। महात्मा गांधी, जी हाँ, ये बहुत ही बहुत ही रिस्पेक्टेड नाम है, ठीक ना। महात्मा गांधी प्राण त्याग के समय निम्न में से किन शब्दों के जो कि संबोधन किए थे, तो वो किए थे हे राम। किसका? हे राम, ठीक ना। क्या कहे थे? हे राम। तो चार का क्या हो जाएगा? चार का सी हो जाएगा। अगर हम पाँच का क्वेश्चन की बात करें कि सौराष्ट्र किस राज्य का अंग है, ठीक ना, सौराष्ट्र किस राज्य का अंग है, तो आप लोग को इसी चार ऑप्शन में से उत्तर देना है कि सौराष्ट्र किस राज्य का अंग है। तो हम आप लोग को बता दें कि सौराष्ट्र गुजरात का अंग है। किसका? गुजरात का। Option D will be answer. जितने लोगों का डी आ रहा है वो लोग का बहुत ही ऐसा है, ठीक है। तो चलिए, जितने भी नए लोग जुड़े हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी हम कोई भी नई वीडियो डालें तो आपके प्लस नोटिफिकेशन चला जाए, ठीक है। और जितने भी नए बच्चे हैं सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के पास शेयर कीजिए, ताकि आप लोग का पहला ये काम करना जरूरी है। इतने मेहनत से हम आप लोग को वीडियो बना के लेके आए हैं और जो है कि वीडियो बना रहे हैं, तो आप लोग कुछ तो करना चाहिए मेरे लिए, ठीक है। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि भारत सरकार विविध कल्याणकारी योजनाओं को लागू किसके माध्यम से करता है। जो भारत सरकार है, जो विविध कल्याणकारी जो <clears throat> योजना होता है वो किसके माध्यम से लागू करता है, ठीक ना। तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के माध्यम से जो है कि लागू करता है। किसके? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के माध्यम से जो है कि लागू करता है, ठीक है। छः का ऑप्शन ए। माउंटबेटन योजना कब बना, ठीक ना। सेवन नंबर क्वेश्चन, माउंटबेटन योजना कब बना, तो ये तो कोई पूछना ही नहीं है, ठीक ठीक ना। ये आप लोग को पक्का है कि हंड्रेड परसेंट है कि ये आएगा क्वेश्चन, ठीक ना। ये आने का बहुत ही चांस है, ठीक ना। सेवन नंबर क्वेश्चन कि माउंटबेटन योजना कब बना, तो माउंटबेटन योजना बाबू तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को बना। कब? तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। Option A will be answer, ठीक है। मणिपुर रियासत का भारतीय संघ में विलय कब हुआ था, ठीक ना। मणिपुर रियासत का भारतीय संघ में विलय कब हुआ था, ये बात तब की है बाबू जब हमारा देश आज़ाद हुआ था। जब देश आज़ाद हुआ था तो अखंड भारत बनाने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल और पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये गृह मंत्री और प्रधानमंत्री दोनों ही बहुत जोर जोर से अखंड भारत निर्माण करने के लिए सारे रियासतों को जो कि भारत में विलय कर रहे थे। उस समय भारत में आप लोग को बता दें कि पाँच सौ बासठ रियासतें थी, कहीं कहीं पाँच सौ पैंसठ भी देता है, ठीक ना। तो आठ का हो जाएगा option number C will be answer, ठीक ना। आप आठ का क्या हो जाएगा? Option C will be answer, उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी, ठीक है। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि उन्नीस सौ छाछठ में पंजाब को विभाजित कर किन राज्यों का निर्माण किया गया, ठीक है। उन्नीस सौ छाछठ में पंजाब को विभाजित कर किन राज्यों का निर्माण किया गया, तो उन्नीस सौ छाछठ में पंजाब को विभाजित कर पंजाब और हरियाणा बनाया गया, ठीक ना। जैसे आपको पता है कि पंजाबी भाषा को पंजाबी बनाया गया और पंजाबी प्लस हिंदी भाषी को क्या बनाया गया, हरियाणा बनाया गया, ठीक है, जो कि दिल्ली के करीब सटा हुआ हरियाणा है। भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये बहुत ही इस समय जो है कि ट्रेडिंग क्वेश्चन है बाबू कि भारत में केंद्र कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। हम, हम आज भी ऑफलाइन क्लास में ट्वेल्थ क्लास के बच्चों से अगर पूछते हैं तो यो तो वो या तो नौ बताते हैं नहीं तो सात बताते हैं, लेकिन इसका सही उत्तर होगा आठ। सही उत्तर क्या हो जाएगा? आठ हो जाएगा, ठीक ना। दस का क्या हो जाएगा? दस का आठ हो जाएगा। C will be answer. Bharat में कितने केंद्र शासित प्रदेश है, तो भारत में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है।
चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दें कि भारत में प्रारंभ में नेपाल किस प्रकार का राष्ट्र था, ठीक ना? जो कि नेपाल है वो किस प्रकार का राष्ट्र था, मतलब कि किस धर्म से संबंधित था, किस धर्म का राष्ट्र था। जैसे पता है कि पा, पाकिस्तान क्या है, पाकिस्तान एक इस्लामिक राष्ट्र है, अफगानिस्तान क्या एक इस्लामिक राष्ट्र है, भारत क्या है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष है अपने संविधान के अनुसार। लेकिन नेपाल क्या था, ठीक, तो नेपाल वो शुरुआत में एक हिंदू राष्ट्र था, कि ना, हिंदू राष्ट्र, ठीक है, क्या था, हिंदू राष्ट्र। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं। बारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी किस दल के नेता थे, ठीक ना? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी किस दल के नेता थे? तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी बताते कि भारतीय जनसंघ के नेता थे, ठीक है, किसके, भारतीय जनसंघ के नेता थे। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं हम लोग। <clears throat> इनमें से पार्टी के इनमें सोशलिस्ट पार्टी के नेता कौन थे, ठीक ना? सोशलिस्ट पार्टी के नेता कौन थे? तेरह नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा कि इनमें से, इनमें सोशलिस्ट पार्टी के नेता कौन थे, तेरह नंबर क्वेश्चन। तो सोशलिस्ट पार्टी के नेता हमको ध्यान में आता है कि सभी थे, ठीक ना? जयप्रकाश नारायण भी, नरेंद्र भी और राम मनोहर लोहिया डी। यहाँ पे तीनों जो है कि फॉलो कर रहा है बाबू, तीनों ऑप्शन जो कि फॉलो कर रहा है, तो क्या हो जाएगा, डी will be answer, ठीक ना? सोशलिस्ट पार्टी के नेता सभी थे, ठीक है। हालांकि आप लोग याद भी कर लीजिएगा। देखिए श्रीलंका ब्रिटेन उपनिवेश से कब स्वतंत्र हुआ, मतलब कहने का मतलब है कि श्रीलंका ब्रिटेन उपनिवेश से कब स्वतंत्र हुआ, चौदह नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देता है कि श्रीलंका कब जो है कि स्वतंत्र हुआ था। तो श्रीलंका हुआ था बाबू आप लोग को उन्नीस सौ अड़तालीस में स्वतंत्र हुआ था और भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक ना, उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में जो कि श्रीलंका जो कि स्वतंत्र हुआ था, ठीक है। देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक ना। गुट निरपेक्ष आंदोलन जिस, जिस आंदोलन के तहत जो है जो है कि हम लोगों ने तीसरी दुनिया हम लोग को लोग कहा जाने लगा, ठीक ना। गुट निरपेक्ष आंदोलन के देशों को लोग क्या बोलते थे, तीसरी दुनिया। तो गुट निरपेक्ष आंदोलन जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है और इसके स्थापना कब हुई थी, तो इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी, ठीक ना, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी हुआ था, ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन, उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव में भारतीय जनसंघ के कुल कितने स्थानों पर विजय प्राप्त हुआ था, ठीक ना। देखिएगा उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव में भारतीय जनसंघ को कुल कितने स्थानों पर विजय प्राप्त हुआ था। उन्नीस सौ बावन के चुनाव में जो है कि कांग्रेस जीता था, लेकिन भारतीय जनसंघ को कितने सीटों पर जो कि विजय मिली थी, ठीक ना। तो सोलह का क्या हो जाएगा, C will be answer, option C will be answer क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक ना, कितना, तीन हो जाएगा। लेकिन वही भारतीय जनसंघ से जो है कि आज बीजेपी निकल के आया तो तीन सौ तिरपन लेके आया है, जिसमें अकेले बीजेपी तीन सौ तीन लेके आया है, ठीक है। सत्रह लेके आया, सत्रह देखिएगा, ठीक ना, सत्रह साम्यवादी दल का स्थापना किस वर्ष हुआ है, सत्रह का क्या हो जाएगा, साम्यवादी दल की स्थापना किस वर्ष हुआ है, तो सत्रह का क्या हो जाएगा, ए will be answer, ठीक ना। साम्यवादी का कब, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में, ठीक ना, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हो जाएगा, ठीक ना, option A will be answer. Bharat Pak के बीच शिमला समझौता कब हुआ, ठीक ना, भारत पाक के बीच जो है कि शिमला समझौता कब हुआ, तो ये तो सबको पता है कि उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, कब है, उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। शिमला समझौता कब हुआ था, उन्नीस सौ बहत्तर में, और ताशकंद समझौता उन्नीस सौ छियासठ में, ताशकंद समझौता उन्नीस सौ छियासठ में, शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन जो कि ये देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा कि 1960 के दशक कांग्रेस पार्टी के लिए खतरनाक दशक माने जाने के पीछे निम्न में से प्रमुख कारण कौन थे, ठीक ना? प्रमुख कारण कौन से हैं? उन्नीस सौ साठ के दशक को कांग्रेस पार्टी के लिए खतरनाक दशक माना जाता है। क्यों? क्योंकि 1960 के दशक में चाइना ने युद्ध किया था, पाकिस्तान ने युद्ध किया था, नेहरू जी की मृत्यु, लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु, इंदिरा गांधी और फिर से कांग्रेस का विभाजन, ये टोटल 10 साल तो एकदम बेकार ही गया था कांग्रेस के लिए। <clears throat> तो उन्नीस का उसका देखते हैं, उसमें देखिए क्या हुआ था। चीन का आक्रमण हमने बता दिया कि चीन आक्रमण किया था। बढ़ती गरीबी बेरोजगारी ये भी सही है, सांप्रदायिक और क्षेत्रीय विभाजन ये भी सही है, उपयुक्त सभी जब सबसे फॉलो कर रहा है तो हमारा उन्नीस का क्या हो जाएगा, उन्नीस का हमारे डी will answer हो जाएगा। जैसे हमने आप लोगों को बता दिया है कि साठ के दशक में कांग्रेस के साथ क्या हुआ कि सबसे पहले तो चाइना आक्रमण किया, दूसरा का कि क्या हुआ कि नेहरू जी की मृत्यु हुई, तीसरा का फिर हम लालू शास्त्री प्रधानमंत्री बने और फिर पाकिस्तान जो है कि आक्रमण किया, फिर लालू शास्त्री की मृत्यु हो गई, फिर उसके बाद से इंदिरा जी बनी, फिर इंदिरा जीती तो विधानसभा में हार गई और लोकसभा में जीत गई। फिर इंदिरा गांधी के बाद से फिर क्या हुआ, कांग्रेस का विभाजन हुआ, फिर जो है कि वही बढ़ती अकाल पड़ा था, बेरोजगारी सब कुछ हो चुका था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस का, बीस का क्वेश्चन देखते हैं, बीस नंबर कि उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस पार्टी की स्थापना किया था, ठीक ना। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस पार्टी का स्थापना किया था, तो बीस का हो जाएगा ए, रिपब्लिक पार्टी का, ठीक ना, रिपब्लिकन पार्टी का, ठीक ना, किसका, रिपब्लिकन पार्टी का स्थापना किया था, ठीक है। चलिए भारत के प्रथम आम, प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे, ठीक ना, तो सुकुमार सेन थे। इसमें तो आप कुछ पूछना ही नहीं है, सुकुमार सेन थे। इक्कीस का क्या हो जाएगा, इक्कीस का बी will answer. अच्छा बाबू, आप लोग को पहले बता देना चाहते हैं हम कि आप लोग जो है कि सब्जेक्टिव पर भी ध्यान दीजिए, ठीक ना, सब्जेक्टिव पर भी ध्यान दीजिए थोड़ा, ठीक ना, आप लोग सब्जेक्टिव पर भी ध्यान दीजिए और सबसे ज़्यादा सब्जेक्टिव पर जो है कि ध्यान देने की बात कीजिए, ठीक ना, ताकि आप लोग को सब्जेक्टिव जो है कि आ, सबसे ज़्यादा नंबर लेके आएगा, ठीक ना। इसी वीडियो के लास्ट में, इसी चैनल के लास्ट में जब आप लोग जाइएगा तो आप लोगों को सब्जेक्टिव चैनल मिल जाएगा, ठीक ना, सब्जेक्टिव वीडियो मिल जाएगा, ठीक ना। हमने सब्जेक्टिव वीडियो भी बना के डाला है तो आप लोग को सब्जेक्टिव वीडियो या फिर सब्जेक्टिव चैनल मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जो है कि सब्जेक्टिव वीडियो देखिए, बहुत ही अच्छा वीडियो है, तो उसको देखा कीजिए तो पता चलेगा, ठीक है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं, ठीक है, कि भारत प्रारंभिक दौर में विकास की जो नीति अपनाई उनमें से निम्नलिखित में से भारत जो है कि प्रारंभिक दौर में जो विकास की जो नीति अपनाई थी उनमें से निम्नलिखित में से कौन से विचार शामिल नहीं था, ठीक ना, कौन सा विचार जो है कि शामिल नहीं था, तो बाईस का हो जाएगा सी will be answer, ठीक ना, ना नियोजन ए और बी दोनों सही, ठीक ना, उदारीकरण, ठीक ना। निम्नलिखित में से एक मिनट, निम्नलिखित में से कौन सा विचार शामिल नहीं था, तो, तो भारत प्रारंभिक दौर में विकास का जो नीति अपनाया था तो नियोजन भी आप अपनाया था, उदारीकरण नहीं अपनाया था, ठीक क्या हो जाएगा ए और बी, ठीक ना, दोनों सही। चलिए यहाँ देखते हैं नियोजन विकास के लिए कितने लक्ष्य होना चाहिए, ठीक ना। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि नियोजन विकास के लिए कितने लक्ष्य होना चाहिए, तो नियोजन विकास के लिए तीन लक्ष्य होना चाहिए। कौन कौन से? तीन लक्ष्य होने चाहिए, ठीक ना। तेईस तीन लक्ष्य होना चाहिए, चार नंबर ऑप्शन नहीं दिए हैं, ठीक ना। नीति आयोग का अध्यक्ष होता है, ठीक ना। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। चौबीस का क्या हो जाएगा? चौबीस का बी will be answer, ठीक क्या हो जाएगा? चौबीस का बी will be answer. चौबीस का क्या हो जाएगा? चौबीस का बी will be answer. चौबीस का क्या हो जाएगा? चौबीस का बी will be answer, ठीक है। <clears throat> खाद्य संकट से सबसे अधिक प्रभावित राज्य कौन है, ठीक ना। पच्चीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा कि खाद्य संकट से सबसे अधिक प्रभावित राज्य कौन सा है, तो पच्चीस का आपका हो जाएगा सी will be answer Bihar, ठीक ना। खाद्य संकट से सबसे अधिक प्रभावित राज्य कौन है, तो बिहार हो जाएगा। हम लोग का बिहार खाद्य संकट से प्रभावित राज्य है यार, पता ही नहीं चला, डेली भोजन तो मिल ही जाता है हम लोग को। <laughs> खाद्य संकट से सबसे अधिक प्रभावित राज्य कौन सा है, तो बिहार। बिहार इतना पीछे है, बिहार देखिए बाबू बहुत ज़्यादा पीछे है, ठीक ना, हर चीज़ में, चाहे वो खाद्य संकट हो चाहे वो शिक्षा संकट हो चाहे वो बिजनेस संकट हो, तो इसमें आप लोग को ही और हम लोग को ही साथ मिलके देश को आगे बढ़ाना पड़ेगा, अपने बिहार को। अब सरकार पे भरोसा नहीं करना पड़ेगा, सरकार बिहार पे ध्यान नहीं देती रही है, हम लोग को जो है कि आगे बढ़ाना पड़ेगा। हालाँकि बिहार में अगर चक्का होता तो हम लोग पार कर जाते, ठीक है। चलिए आते हैं छब्बीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि किस दशक से भारतीय अर्थव्यवस्था में राज्य की भूमिका को सीमित कर दिया गया, ठीक ना। किस दशक से भारतीय अर्थव्यवस्था में राज्य की <clears throat> राज्य की भूमिका को सीमित कर दिया गया था, तो छब्बीस का हो जाएगा सी, उन्नीस सौ वाली, उन्नीस सौ अस्सी वाली दशक में, ठीक ना। उन्नीस सौ अस्सी वाली दशक में जो है कि राज्य की भूमिका को सीमित कर दिया गया, ठीक ना। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि भारत में पंचवर्षीय योजना कब हुई, इसकी शुरुआत कब हुआ था, ठीक ना। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा कि इसकी शुरुआत कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में इसका शुरुआत हुआ था। भारत में पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुआ था, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। अच्छा, एक क्वेश्चन और यहाँ से आउटी क्वेश्चन बता रहे हैं, ये भी क्वेश्चन कर देता है कि भारत में योजना पंचवर्षीय योजना की शुरुआत किस देश को देख के हुई, तो ये हमें रसिया से देख के हुई, ठीक ना, रूस से देख के हुआ हमें। पंचवर्षीय योजना रूस से देखकर हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी जी आ जाता है, ठीक ना, प्रधानमंत्री नेहरू जी ने ये काम किया था, ठीक है। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में कितनी धाराएं हैं। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में कितना धारा है, तो हो जाएगा आपका एक सौ ग्यारह धाराएं। कितने हैं? एक सौ ग्यारह हैं, ठीक ना। Option A will be answer, ठीक है। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत किस प्रधानमंत्री ने की थी, तो भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत किस प्रधानमंत्री ने की थी, तो उसका हो जाएगा बी नरसिम्हा राव ने किया था। कितने? नरसिम्हा राव। उन्नीस सौ इक्यानवे की बात है बाबू, कब की? एक सौ उन्नीस सौ इक्यानवे की बात है, जब नरसिम्हा राव जी प्रधानमंत्री बने थे और वित्त मंत्री बने थे आपके ये मनमोहन सिंह। अच्छा एक चीज़ बताइए, भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत किया गया था नरसिम्हा राव के द्वारा और वित्त मंत्री थे हमारे मनमोहन सिंह, मतलब कि पूरा खुलम खुला कांग्रेस की सरकार थी। उस समय नई आर्थिक नीति में क्या था कि नई आर्थिक नीति में सरकारी चीज़ों को प्राइवेट किया जा रहा था, सरकारी कंपनियाँ सरकारी चीज़ों को प्राइवेट किया जा रहा था, ठीक ना। हालांकि पाँच साल ही कांग्रेस के पास रहा, लेकिन सरकारी चीज़ों को प्राइवेट किए, ठीक ना। सेम वही काम 2014 से मोदी जी करने लगे, सरकारी चीज़ों को प्राइवेट करने लगे। तो उस समय लोगों ने बहुत अच्छा कहा, उस समय ने लोगों लोगों ने उस सरकार को बहुत अच्छा कहा कि आप सरकारी चीज़ों को प्राइवेट करके देश की अर्थव्यवस्था सुधारती है। लेकिन अब लोगों को ख़राब क्यों लग रहा है, अब ख़राब क्यों लग रहा है लोगों को? अभी तो वही काम हो रहा है ना, सरकारी चीज़ों को प्राइवेट किया जा रहा है, तो अभी तो अच्छा होना चाहिए। तो अभी वही कांग्रेस यहाँ विरोध कर रही है, जबकि वही कांग्रेस उन्नीस सौ इक्यानवे में ये काम की थी नरसिम्हा राव की सरकार में, नई आर्थिक नीति का काम बताकर ये काम किया था। चलिए कोई बात नहीं, सरकार है और विपक्ष वाले तो हंगामा करेंगे। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ठीक ना। राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य कौन नहीं होते हैं, ठीक ना। तीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य कौन नहीं होते हैं, तो राष्ट्रीय विकास परिषद के सदस्य सभी राज्यों के राज्यपाल नहीं होते हैं, ठीक ना, सभी राज्यों के राज्यपाल नहीं होते हैं, ठीक है। <clears throat> श्वेत क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि श्वेत क्रांति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है, तो श्वेत क्रांति का संबंध दूध से है, किससे? दूध से, ठीक ना, दूध उत्पादन से, ठीक ना, दूध उत्पादन से, ठीक है। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन, सीटीबीटी प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा कब स्वीकार किया गया था? सीटीबीटी जो प्र, जो प्रस्ताव है संयुक्त राष्ट्र द्वारा कब प्रस्ताव किया गया था, तो ये किया था उन्नीस सौ छियानवे में, ठीक ना, कब किया गया था? उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में किया गया था, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी हम लोगों ने क्या किया था कि हम लोगों ने अब पोखरण में फिर से उन्नीस सौ अंठानवे में अपना जो है कि परमाणु परीक्षण किया ही था। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन पे देखते हैं। देश की नियोजन की प्रक्रिया किस केंद्रीकृत नियोजन के अंतर्गत प्राधिकरण के अधीन होता है, ठीक ना। देश के नियोजन की प्रक्रिया किस केंद्रीकृत नियोजन के अंतर्गत प्राधिकरण के अधीन होता है, ठीक ना। तो आपका तैंतीस नंबर क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा, थर्टी थ्री नंबर का हो जाएगा सी, केंद्रीय प्राधिकरण के अंदर होता है, ठीक ना, केंद्रीय प्राधिकरण के। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव कौन थे, ठीक ना। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव कौन थे, ठीक ना। तो चौंतीस का आपका हो जाएगा, चौंतीस का हो जाएगा <clears throat> बी will sir, ठीक ना। क्या हो जाएगा चौंतीस का, चौंतीस का हो जाएगा बी will sir, you Thant थे, कौन थे? You Thant, जो कि एशिया के थे और महासचिव थे, ठीक ना। चलिए पच्चीस नंबर, खाद्यान्न उत्पादन बढ़ाने के लिए उन्नीस सौ साठ से इकसठ में गहन कृषि जिला कार्यक्रम की कार्यक्रम कितने जिलों में लागू किया गया था, ठीक ना, कितने जिलों में लागू किया गया था खाद्यान्न उत्पादन को बढ़ाने के लिए, ठीक ना। तो पैंतीस का आपका हो जाएगा, पैंतीस का आपका हो जाएगा सात जिलों में, ठीक ना। Option A will be answer, जितने लोगों का आ रहा है बिल्कुल सही है, ठीक है। आ, क्या हो जाएगा यहाँ पे पैंतीस का हो जाएगा ए will be answer, ठीक ना, सात जिलों में। चलिए आगे देखते हैं छत्तीस नंबर क्वेश्चन। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि नीति आयोग मुख्यतः किस प्रकार की एक संस्था, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है बाबू।
और सॉरी, थोड़ा बीच वाला जो है कि बटन होता है ना वो स्किप हो गया तो वही कट गया था, ठीक ना। यहाँ पे देखते हैं कि नीति आयोग मुख्यतः किस प्रकार की संस्था है, ठीक ना। नीति आयोग मुख्यतः किस प्रकार की संस्था है, तो छत्तीस का आपका हो जाएगा, छत्तीस का हो जाएगा यह ए ए ए will answer, यह एक सलाहकारी संस्था है, ठीक ना। यह क्या है, एक सलाहकारी संस्था है, ठीक है। यह क्या है, एक सलाहकारी संस्था है, ठीक ना। यह क्या है, एक सलाहकारी संस्था है, ठीक है। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं हम। सैंतीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा वो कि, कि किस पाकिस्तानी राष्ट्रपति ने उन्नीस सौ छियानवे में ताशकंद समझौता पर हस्ताक्षर किए थे, ठीक ना। किस पाकिस्तानी राष्ट्रपति ने उन्नीस सौ छियासठ में ताशकंद समझौता पर हस्ताक्षर किए थे, तो उन्नीस सौ छियासठ में कौन थे आपको बता दें कि अयूब खान थे, ठीक है ना। कौन थे, अयूब खान थे। सैंतीस का क्या हो जाएगा, सैंतीस का आपका हो जाएगा सी will be answer, ठीक ना। क्या हो जाएगा, सी will be answer. कौन थे, अयूब खान थे, ठीक ना। क्या हो जाएगा, सी will be answer थे, अयूब खान थे, ठीक ना, अयूब खान। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि <clears throat> अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत भारतीय विदेश नीति के किन आदर्शों का वर्णन है, ठीक ना। अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत भारत के विदेश नीति के किन आदर्शों का वर्णन है, ठीक ना। ये अनुच्छेद इक्यावन से क्वेश्चन है, अड़तीस नंबर क्वेश्चन, तो इसका हो जाएगा डी, ठीक ना, क्योंकि उसमें शांति और सुरक्षा का भी वर्णन है, उसमें कानून का पालन करने का अनुसरण है और राष्ट्र के साथ न्यायपूर्वक समानपूर्ण संबंध करने का भी <clears throat> वर्णन है। तो क्या हो जाएगा अड़तीस का, अड़तीस का हो जाएगा डी will answer, ठीक है। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि भारतीय विदेश नीति के निर्माता के रूप में निम्नलिखित में से किसे जाना जाता है, ठीक ना। भारत की विदेश नीति के निर्माता के रूप में निम्नलिखित में से किसे जाना जाता है, तो उनचालीस का क्या हो जाएगा, उनचालीस का हो जाएगा ए, पंडित जवाहरलाल नेहरू को, ठीक ना। किसे, पंडित जवाहरलाल नेहरू को जाना जाता है। उनचालीस का क्या हो जाएगा, उनचालीस का ए will be answer, ठीक है। शिमला समझौता पर किसके द्वारा हस्ताक्षर किया गया, ठीक ना। शिमला समझौता पर किसके द्वारा हस्ताक्षर किया गया, चालीस नंबर क्वेश्चन है कि शिमला समझौता पर किसके द्वारा हस्ताक्षर किया गया, तो शिमला समझौता पर हमको लगता है कि जुल्फिकार भुट्टो और इंदिरा गांधी के द्वारा जो है कि किया गया, ठीक ना। जुल्फिकार भुट्टो और इंदिरा गांधी के <clears throat> किया गया, ठीक है। Option A will be answer. चलिए इकतालीस फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन में ध्यान देते हैं। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ पचपन के वार्सा संधि में कौन सदस्य नहीं था, ठीक ना। वार्सा संधि में कौन सा सद, कौन सा देश सदस्य नहीं था, ठीक ना। तो 41 का क्या हो जाएगा, 41 का हो जाएगा सी will answer, पश्चिम जर्मनी इसमें नहीं था, ये महात्मा गांधी कोई देश नहीं है, ये गलती से टाइप हो गया, ठीक ना। सोवियत संघ तो था ही, पूर्व जर्मनी तो था ही, पश्चिमी जर्मनी नहीं था, ठीक ना, क्योंकि पश्चिमी जर्मनी किसका हिस्सा था, पश्चिमी जर्मनी आपका पूंजीपति देशों का हिस्सा था, ठीक है।
फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन, शीत युद्ध के अर्थ संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ठीक ना? बताइएगा कि कौन सा कथन जो है कि सत्य है। संयुक्त राज्य अमेरिका एवं संयुक्त संघ दोनों महाशक्तियों के पारस्परिक विरोध को शीत युद्ध कहा गया, ठीक ना? ऑप्शन ए ये तो सही निकला, फोर्टी टू का हमें सही निकला। ऑप्शन बी देखते हैं कि शीतकालीन प्रदेशों के बीच युद्ध को शीत युद्ध कहा गया, ये तो गलत है, ठीक ना। बूढ़े के दिनों में होने वाले युद्ध को शीत युद्ध कहा गया, गलत। सभी सभी सही है, गलत। तो हमारा क्या हो जाएगा? Option A will answer. शीत युद्ध के अर्थ में कौन सा संबंध सही है? तो शीत युद्ध के अर्थ में वही संबंध सही है कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका तथा संयुक्त तथा सोवियत संघ रूस <clears throat> के बीच जो पारस्परिक जो विरोध था उसे ही हमें शीत युद्ध कहा है, <clears throat> ठीक है। चलिए फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। <clears throat> फोर्टी थ्री नंबर है कि नेहरू, नासिर और मार्शल टीटो ने मिलकर किस संगठन का स्थापना किया था, ठीक ना। तो नेहरू, नासिर और मार्शल टीटो ने मिलकर जो है कि गुट निरपेक्ष का आंदोलन, गुट निरपेक्ष आंदोलन का जो है कि निर्माण किया था। किसका? गुट निरपेक्ष आंदोलन का। Option B will be answer, ठीक ना। क्या हो जाएगा? Option B will be answer. Forty three का ऑप्शन बी will be answer. चलिए, जनता पार्टी की सरकार में प्रधानमंत्री कौन थे, ठीक ना। जनता पार्टी की सरकार में प्रधानमंत्री कौन थे? तो उसमें मोरारजी देसाई थे। आप लोगों को बता दें मोरारजी देसाई थे, ये उन्नीस सौ सतहत्तर की बात है, ठीक ना, नाइनटीन सेवेंटी सेवन की बात है। <clears throat> चलिए फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन कि सोवियत संघ का विघटन कब हुआ, ठीक ना। सोवियत संघ का विघटन कब हुआ, फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है। तो ये था सोवियत संघ का विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब था? उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। चलिए फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में किसने कहा कि हम संयुक्त राष्ट्र संघ के बिना आधुनिक विश्व की कल्पना नहीं कर सकते हैं, ठीक ना। किसने कहा था संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में कि संयुक्त राष्ट्र संघ के बिना आधुनिक विश्व की कल्पना नहीं कर सकते हैं? तो फोर्टी सिक्स का हो जाएगा D William sir, doctor sorry Jawahar Jawaharlal Nehru ने कहा था, ठीक ना। जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया था कि संयुक्त राष्ट्र संघ के बिना हम आधुनिक विश्व की कल्पना नहीं कर सकते हैं। Forty seven number question, Lal Bahadur Shastri का निधन कहाँ हुआ था? तो लाल बहादुर शास्त्री का निधन ताशकंद में हुआ था। आप लोगों को बता दें कि उन्नीस सौ छाछठ को जो कि ताशकंद में समझौता हुआ था, उसके दो घंटे बाद हस्ताक्षर करने के बाद इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं कि इंदिरा गांधी प्रथम बार कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष कब बनी थी, ठीक ना। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि इंदिरा गांधी जो है कि कब अध्यक्ष बनी थी। फोर्टी एट का हो जाएगा बी will answer, क्या हो जाएगा बी, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक ना। तो ये था आपका, ये आपका पॉलिटी का यहाँ पे आपको पार्ट वन खत्म हुआ, ठीक ना। पॉलिटी का पार्ट वन खत्म हुआ जिसमें हमने आप लोग को फोर्टी एट क्वेश्चन कराया। फिर इसके बाद हम आप लोग को पचास क्वेश्चन का और लेके आएंगे। तो अब आप लोग भी सब्जेक्टिव का तैयारी करते रहिए। इसी वीडियो के लास्ट में बीच में जो है कि सब्जेक्टिव वीडियो डाला गया उसको देखिए, और आप लोग भी अदर एनी वे करके वीडियो जो है कि या फिर कहीं से ना कहीं से सब्जेक्टिव जो है कि तैयारी कीजिए, तब जाके कहीं बात बनेगी आप लोगों को, ठीक है। Thank you so much.